जब भी कभी एक से प्रारंभ होने वाली प्राकृतिक संख्याओं के घनों का योग पूछे, क्यूब का सम पूछे, तो आपको सिर्फ एक फॉर्मूला याद रखना है और फॉर्मूला बहुत ही आसान है। कभी भी वन का क्यूब प्लस टू का क्यूब प्लस थ्री का क्यूब, अगर ऐसे करते करते एन तक हो एन का क्यूब, तो फॉर्मूला यह याद रखिएगा, आपको लास्ट वाली प्राकृतिक संख्या नेचुरल नंबर लेनी है, इसमें मल्टीप्लाई कराएंगे उसके सक्सीजर से एन प्लस वन करके, भाग देंगे दो से और पूरे ही वैल्यू का कर देंगे स्क्वायर। जैसे एग्जाम्पल के लिए इस प्रश्न में देखिएगा, एक से दस तक की सभी प्राकृतिक संख्याओं के घनों का योग पूछा जा रहा है, तो आप सबसे लास्ट वाली संख्या लेंगे दस और गुणा कराएंगे ग्यारह से, भाग देंगे दो से और कर देंगे पूरे वैल्यू का स्क्वायर, आ जाएगा आंसर। जैसे यहां किया दो से डिवाइड तो आ गया पांच, ग्यारह पचे हो गया पचपन, पचपन का करा दिया स्क्वायर और पचपन का स्क्वायर जब करिएगा तो आपको वैल्यू मिलेगा पचपन गुणे पचपन और आंसर आ जाएगा पांच पचे पच्चीस, दो बनेगा पांच पचे पच्चीस दूना पचास और दो जोड़ दिया बावन, फिर से पांच बना, पांच पचे पच्चीस में पांच जोड़ दिया आ गया तीस, तो आंसर आएगा तीन हजार पच्चीस। इस प्रश्न के लिए फॉर्मूला याद रखिएगा।